हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गीतांजलि और आज हम इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं बर्थडे पार्टी प्रॉप्स। चलिए देखते हैं वीडियो में। party props बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ कलरफुल शीट्स, एक hard cardboard, Fevicol, pencil, eraser और कटर। अब हम बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम एक रेड कलर की शीट लेंगे और उसके ऊपर हम इस तरह से हार्ट को ड्रॉ करेंगे। हमें दो हार्ट ड्रॉ करने हैं और उसके बाद दोनों को हम बीच में से मिला लेंगे इस तरह से। अब हम इसे कट करेंगे। जहाँ जहाँ हमारी पेंसिल की शेप जा रही है उसी शेप को हम कट कर लेंगे और इस तरह से देखिए हमने कट कर लिया है। अब इसके अंदर की साइड भी हम हार्ट को ड्रॉ करेंगे और अंदर की साइड से भी हम इसे कट कर लेंगे। इस तरह से हम अंदर की साइड से इसे कट करेंगे और जिस तरह से हम इस साइड कर रहे हैं उसी तरह से दूसरे हार्ट को भी हम कट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है हमारा इस तरह से कट हुआ है और इसके अंदर से आप देख सकते हैं। देखिए ये हमारा कट हो गया है। अब हम रेड कलर की शीट पर ही लिप की शेप बनाएंगे। इस तरह से देखिए हमने दो दो शेप बनाई है और दोनों को हम कट कर लेंगे। इस तरह से हमें कट करना है। वही पेंसिल की शेप जहाँ जहाँ जा रही है वहाँ वहाँ हम इसे कट कर लेंगे। और जिस तरह से हमने ये वाले लिप को कट किया है उसी तरह से दूसरा भी लिप हमने कट कर लिया है। इसके भी हम अंदर की साइड एक और ड्रॉ करेंगे लिप को और उसे भी हम अंदर की साइड से कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें अंदर की साइड से कट करना है और जिस तरह से हम इस वाले को कर रहे हैं उसी तरह से दूसरे वाले लिप को भी हम कट कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हमारे जो दो पार्टी प्रॉप हैं तैयार हो गए हैं। अब हम ब्लैक कलर की शीट पे इस तरह से हैट बनाएंगे और इसे हम इसी शेप में कट कर लेंगे। उसके बाद हमने एक पतली सी स्ट्रिप कट की है येलो कलर की, इसे हम हैट के ऊपर पेस्ट करेंगे और पीछे की साइड ले जाते हुए हम इसे अच्छे से पेस्ट कर लेंगे। और देखिए हमारी प्यारी सी हैट बन के तैयार हो गई है। अब हम इसके बाद ब्लैक कलर की ही शीट पे स्पेक्स को रखेंगे और इस तरह से इस ग्लासेस की हम शेप बना लेंगे और इसे भी हम जैसे हमने इसे ड्रॉ किया है उसी शेप में हम इसे कट कर लेंगे। इस तरह से हम इसे कट करेंगे। उसके बाद इसके अंदर की साइड हम इस तरह से ड्रॉ करेंगे पेंसिल से और इसे भी हम कट करेंगे। जिस तरह से हम इस साइड कर रहे हैं उसी तरह से दूसरी साइड का भी हमने कट कर लिया है। इसके बाद अब हम मूछें बनाएंगे और देखिए इस तरह से हम मूछें बनाएंगे और इन्हें भी हम कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम इन्हें, इसे भी हम इस तरह से कट करेंगे और हमारी ये भी कट हो गई है। अब इस तरह की एक हार्ड शीट है, इसके ऊपर हमने सभी चीज़ें ड्रॉ कर ली है जो जो हमने कट की थी, इन्हें हम कट कर लेंगे। और देखिए हार्ड कॉप जो हमारा हार्ड कार्डबोर्ड था वो हमारा कट हो गए हैं सभी के शेप के। इन्हें हम हार्ड करने के लिए इन शीट्स इन शीट्स को कार्डबोर्ड के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम पेस्ट करेंगे तो ये हमारे थोड़े हार्ड हो जाएंगे। और देखिए इसी तरह से हम ये सभी को, इन सभी को कार्डबोर्ड के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम पेस्ट करेंगे सभी को। जैसे हमने ये दोनों करे हैं उसी तरह से सभी को, इन सभी के पीछे कार्डबोर्ड पेस्ट कर लिया है। और देखिए ये काफ़ी हार्ड भी हो गए हैं। अब आप चाहे तो इस तरह के प्रिंट आउट्स भी निकाल के ला सकते हैं। इस पे ये हार्ड कॉपी पे है तो इन्हें कट करने में भी आसानी होगी और आपको इन्हें पेस्ट भी नहीं करना पड़ेगा। और इसकी जो शीट है काफ़ी हार्ड होती है, तो इसको वेस्ट करने से अच्छा इसके ऊपर भी हम थोड़े party props बना सकते हैं। देखिए इस तरह से मैं इसके ऊपर पार्टी लिखूंगी और इसको आउटलाइन कर लूँगी इसका। इस तरह से इसका आउटलाइन करेंगे और उसके बाद इसे कट कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, एक party props भी हमारा तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, सभी हमारे बन गए हैं party props. अब हम इस तरह की चॉपस्टिक लेंगे और इनको इसके बैक साइड पे पेस्ट करेंगे। हमें बैक साइड पे पेस्ट करना है। ग्लू गन की हेल्प से हम इन्हें पेस्ट करेंगे और ग्लू लगाएंगे और बिल्कुल कॉर्नर में हम इन्हें पेस्ट करेंगे। देखिए इस तरह से हम वन बाय वन सभी के ऊपर बैक साइड में इन्हें पेस्ट कर लेंगे। इस तरह से हमें बिल्कुल आराम से साइड में पेस्ट करना है। और देखिए फ्रेंड्स, सभी पे हमने पेस्ट कर लिया है और जो सारे party props हमारे बनके तैयार हो गए हैं। आप देख रहे हैं सभी हमारे बनके तैयार हो गए हैं। आपको ये कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.